Hello everyone, be healthy and be happy. आज मैं बात करने जा रही हूँ एक वेजिटेबल के बारे में जिसको आप सभी बहुत अच्छे से जानते हैं, वो है Moringa. Moringa तमिल वर्ड है, हिंदी में इसको सहजन बोलते हैं, इंग्लिश में Dramstick बोलते हैं। आजकल इसके पाउडर का हॉटेस्ट ट्रेंड हो चला है। काफ़ी लोगों से मैंने सुना इसके बारे में, काफ़ी हेल्दी होता है। मैंने बचपन में सुना तो था मम्मा से कि स्टमक के लिए काफ़ी अच्छा होता है। फिर मैंने काफ़ी जगह इसको सर्च किया, नेट पे देखा, काफ़ी बुक्स रीड की। फिर मुझे देखकर मैं बहुत सरप्राइज हुई इसके benefits देखकर। चलिए मैं इसके पहले फास्ट फैक्ट बताती हूँ। ये इंडिया का नेटिव ट्री है, लेकिन मुझे बहुत दुख होता है कि ये इंडिया का नेटिव ट्री नहीं बचेगा कुछ दिनों बाद, क्योंकि डे बाय डे इसके प्लांट्स कम होते जा रहे हैं इंडिया में, जबकि अभी इसको Asia, Africa and South America ने ग्रो करना शुरू किया है, क्योंकि इसके benefits इतने जो हैं। ये बहुत ईजिली ग्रो होने वाला प्लांट है। इसको ना ज़्यादा सन की ज़रूरत है, ना ज़्यादा वाटर की ज़रूरत है। आप इसके सीड्स को कहीं भी डाल दीजिए, बहुत ईजिली ग्रो हो जाएगा। इसीलिए इसको प्लीज़ ट्राई करिए ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करने की। चलिए बताती हूँ इसके अंदर कितने सारे हेल्थफुल कंपाउंड्स हैं। इसके अंदर वैरायटी ऑफ प्रोटीन्स हैं, विटामिन्स हैं, विटामिन ए है, बी है, सी है। इसके अंदर मिनरल्स है, इसके अंदर पोटेशियम है, जिंक है, फास्फोरस है। और सबसे खास बात इसकी है कि इसके अंदर एक्सट्रीमली लो फैट है और कोई हार्मफुल कोलेस्ट्रॉल नहीं है। benefits भी जानते हैं क्या क्या है। ये आपके हेयर और स्किन को प्रोटेक्ट करता है, नर्सिंग करता है। ये आपके लीवर के लिए बहुत अच्छा है। ये कैंसर होने से बचाता है और जिनको कैंसर हो गया उनको भी बहुत हेल्प करता है। इसके अंदर हाई विटामिन बी कंटेंट है, इसीलिए आपके स्टमक के लिए बहुत ही अच्छा है। जिनको भी स्टमक की कोई भी प्रॉब्लम है उनको ये जरूर यूज करना चाहिए। ये आपके डायबिटीज के लिए, अस्थमा के लिए, किडनी के लिए, जिनको अनीमिया की प्रॉब्लम है उनके लिए, आइज विजन के लिए, ब्लड प्रेशर में, वेट रिड्यूस करने में काफ़ी हेल्पफुल है ये। इसके बहुत माइनर साइड इफेक्ट हैं, जैसे आप इसको प्रेगनेंसी में मत लीजिए और जिनका ब्लड शुगर लो है वो मत लें इसके पाउडर को। चलिए बताती हूँ इसको लेने का तरीका। अगर आपको इसका वेजिटेबल मिल रहा है, जो कि आजकल सारे स्टोर पे इजीली मिलता नहीं है, तो इसके वेजिटेबल को अपने अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं अगर आपको एवरीडे पसंद है। और अगर इसका पाउडर आप ले रहे हैं तो इसके पाउडर को पर डे एट ग्राम यानी one and half table spoon लीजिए और ट्वेंटी एट डेज तक। उसके बाद आपको स्टॉप करना है, फिर आप फिफ्टीन डेज बाद फिर स्टार्ट कर सकते हैं। इसके पाउडर को आप आटे में यूज़ कर सकते हैं, सब्जी बनाते हैं उसमें यूज़ कर सकते हैं, स्मूदी में डाल सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग आपको जिसमें डालना है इसके पाउडर को यूज़ कर सकते हैं। I hope कि मेरा ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। I will be back very soon with one more video. Thanks for watching.